हेलो स्टूडेंट्स, तो आज हम करने वाले हैं कि कोई भी एटॉमिक नंबर periodic table में कहाँ लाई करता है, उसका block number, group number and period क्या है, ये हम आज जानेंगे। जैसे कि मैंने एग्जाम्पल लिया है Calcium का, तो Calcium का वैसे क्या है, हम periodic table देखेंगे तो उसकी लोकेशन कुछ इधर होगी, ठीक है। तो ये तो हुआ कि अगर मेरे पास periodic table है तब तो मैं ढूंढ के बोल दूंगी कि ये यहाँ पे लाई कर रहा है, पर अगर मेरे पास periodic table नहीं है और मुझे इतना याद भी नहीं है कि क्या है, तो मैं क्या करूँगी, उसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पहले निकालूंगी। जैसा कि Calcium का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकाला है तो 20 के लिए ये क्या हुआ, one S two, two S two, two P six, three S two, three P six and four S two. तो मैं क्या देख रही हूँ कि ये इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन मैंने इसे निकाल लिया है। अब इससे मैं कैसे पता लगाऊं कि ये किस ब्लॉक में होगा, इसका क्या group number होगा और क्या पीरियड होगा। तो सबसे पहले मैं क्या करती हूँ, मैंने इसको देखना है कि लास्ट जो इलेक्ट्रॉन गया है वो किस शेल में गया है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि लास्ट इलेक्ट्रॉन हमारा किस ऑर्बिटल में जा रहा है। तो यहाँ पे एस ऑर्बिटल में लास्ट इलेक्ट्रॉन जा रहा है, इसका मतलब इसका ब्लॉक कौन सा होगा, एस।
तो यहाँ
तो यहाँ से मुझे पता चल जाता है कि ये एस ब्लॉक का एलिमेंट है। और वैसे भी अगर मैं periodic table देखूंगी तो उसकी लोकेशन यहीं को बताएगा। तो अब हम फाइंड आउट करने जा रहे हैं कि इसका group number क्या होगा। तो उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, जहाँ पे मैंने लास्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन को चेक किया था वहाँ से मैं चेक करूँगी कि एस में कितने इलेक्ट्रॉन हैं। तो मैं जैसा देख सकती हूँ कि एस में यहाँ पे मेरे पास दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसका मतलब अगर दो इलेक्ट्रॉन हैं तो जितने नंबर ऑफ वैलेंस इलेक्ट्रॉन उतना ही नंबर ऑफ क्या हो जाएगा, उसका group number.
उतना ही
यहाँ पे टू जो है वो वैलेंस इलेक्ट्रॉन है तो उसका group number भी क्या हो जाएगा, टू। तो यहाँ से मिल गया कि ये है group number टू। अब लास्ट बात की जाए तो हम कर रहे हैं पीरियड की बात, ठीक है। तो पीरियड के लिए क्या होगा, पीरियड के लिए हम principal quantum number highest check करते हैं। तो यहाँ पे जैसे देख रहे हैं वन टू थ्री फोर, तो प्रिंसिपल क्वांटम नंबर सबसे बड़ा यहाँ दिया है फोर। इसका मतलब इसमें फोर शेल्स हैं, ठीक है। जो Calcium है उसमें चार शेल्स हैं, तो इसका मतलब इसका period number क्या हो जाएगा, फोर। तो इस तरीके से Calcium एस ब्लॉक में मिलेगा, उसका group number टू होगा और period number फोर होगा। तो ये लोकेशन हो गई हमारी Calcium की इन द periodic table. तो Calcium का ब्लॉक group period number कैसे निकालते हैं ये हमने समझ तो लिया। अब हम इसकी डेफिनेशन को देखेंगे।
तो ब्लॉक क्या होता है? Type of orbital in which last electron goes. तो इसका मतलब क्या है कि कौन से ऑर्बिटल में लास्ट इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा है वो बताता है हमें उसका ब्लॉक नंबर। यहाँ हमारे पास इलेक्ट्रॉन एंटर कर रहा था एस में, तो इसका मतलब ब्लॉक नंबर वो हो गया एस का। ठीक है, अब group number की डेफिनेशन क्या है? Number of electron in valence shell plus penultimate shell in D case. इसका मतलब क्या है कि सबसे पहली बात तो है कि हम देखते हैं कि इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल में कितने पड़े हैं। तो यहाँ पे हमें इलेक्ट्रॉन्स कितने मिल रहे थे? दो। ठीक है, तो दो के केस में तो हमने सिंपल कह दिया कि दो है। ठीक है, पर डी के केस में ऐसा नहीं होता है। ठीक है, डी के केस में हमारे को number of valence electron in the shell plus N minus one shell के अंदर जितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उसको भी ऐड करना होता है। ठीक है, तो डी का केस group number के लिए थोड़ा डिफर करता है। इसी तरीके से जब हम पीरियड की बात करते हैं तो पीरियड का डेफिनेशन होता है हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर। इसका मतलब जो एन की वैल्यूज होती है जैसे कि वन टू थ्री फोर, तो इसमें हमें देखना पड़ता है कि सबसे हाईएस्ट क्वांटम नंबर क्या दिखा रहा है। हाईएस्ट क्वांटम नंबर जो भी होगा उसी को हम लोग उसका period number मानते हैं। तो यहाँ पे हाईएस्ट क्वांटम नंबर फोर था तो period number भी हो गया फोर। इसका अर्थ है कि इसके अंदर चार शेल्स हैं, मतलब कि Calcium जो है वो चार शेल से सराउंडेड एक एटम है। तो इस तरीके से ये डेफिनेशंस को अगर हम समझ लें तो ये एस p block ये जो भी हैं, ये ब्लॉक group period number आराम से हम निकाल सकते हैं। तो एक एस ब्लॉक का एलिमेंट हमने देख लिया Calcium को देख के। तो अब हम करने वाले हैं p block element. ये मुझे पता है इसलिए मैं बोल रही हूँ कि ये p block का एलिमेंट है, पर अब हम क्या करते हैं, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखते हैं और उसके बाद पता करते हैं कि ये किस ब्लॉक, group और पीरियड का है। तो यहाँ पे जैसे थर्टीन है तो पता ही है क्या है, one S two, two S two, two P six, three S two. अब गिनती हूँ क्या हुआ, two two four six ten twelve, अब एक रह गया तो इसका मतलब ये थ्री पी वन। तो इस तरीके से मैंने इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन Aluminium का लिख दिया। अब मुझे चेक करना है कि इसका ब्लॉक नंबर क्या है। तो मैंने क्या बोला था कि हमें चेक करना है कि लास्ट वैलेंस इलेक्ट्रॉन किसमें गया। तो वैलेंस इलेक्ट्रॉन लास्ट किसमें गया है, पी में, तो वो ही उसका ब्लॉक नंबर होगा। तो इसका मतलब ये p block का एलिमेंट है। अब मैं देखती हूँ कि इसका group number क्या होगा। तो group number कैसे निकालते हैं, उसके लिए मैं देख लूँगी कि इसका वैलेंस शेल कौन सा है।
तो जैसे।
तो वैलेंस शेल कौन सा होगा, ये।
ये three s two, three p one, third shell जो है ये इसका वैलेंस शेल होगा। अब क्या है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, टू प्लस वन थ्री, तो थ्री इलेक्ट्रॉन वैलेंस शेल में है। अब क्या है कि जब मैं p block का निकालती हूँ group number, तो वहां पे रूल क्या होता है, रूल में हम लिखते हैं ten plus number of electron in valence shell. तो वैलेंस शेल में यहाँ पे कितना है, टेन तो हमने याद लिखना ही है, तो group number के लिए हमने टेन को ऐड करना ही करना है, ten plus number of electrons in the valence shell. तो इसका मतलब यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस वन, इसका मतलब ten plus two plus one is thirteen. तो यहाँ पे ये है group number थर्टीन का मेंबर। तो इस तरीके से ये थर्टीन ग्रुप का नंबर हो गया। अब हम देखते हैं कि इसका पीरियड कौन सा है। तो पीरियड के लिए हम क्या चेक करते हैं, पीरियड के लिए हम क्या देखते हैं, which is the highest principal quantum number.
तो हैं।
तो यहाँ पे वन, टू और थ्री में से हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है थ्री। तो इसका मतलब कि ये है पीरियड नंबर थ्री। तो इसका मतलब हमने इसे कहाँ ट्रेस किया है, ये है p block में, मतलब कि ये इसके अंदर है। उसके बाद इसका group number थर्टीन है, इसका मतलब ये इधर ही कहीं लाई करता होगा। और period number थ्री है, मतलब वन टू थ्री, इस तरीके से ये यहाँ पे कहीं Aluminium लाई करता है। तो इस तरीके से मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से periodic table में इसकी लोकेशन को ट्रेस कर सकती हूँ। तो एक हमने एस ब्लॉक का एलिमेंट देख लिया, एक p block का देख लिया, और अब हम करने जा रहे हैं d block का एलिमेंट। तो Copper एक d block element है जो कि यहाँ लाई करता है। तो ये तो मुझे periodic table बताता है कि यहाँ लाई करता है, ऐसे मैं कैसे जानूंगी? तो सबसे पहले मैं क्या करूँगी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूंगी। अब जैसा कि मेरे पास ट्वेंटी नाइन है तो मुझे तो इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बड़ी लग रही है, तो जैसे पिछले वीडियो में ने हमने ट्रिक मेथड से निकाला था वैसे ही मैं इसको निकाल लूँगी।
तो यहाँ
यहाँ पे हम लिखते हैं हीलियम, नियॉन, आर्गन, क्रिप्टॉन। तो ये क्या होता है, दो, दस, अट्ठारह एंड थर्टी सिक्स। अब ज़्यादा जाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि इतने से काम चल जाएगा। यहाँ पे ट्वेंटी नाइन है, ठीक है। तो जैसा कि मुझे पता है कि n की वैल्यू यहाँ पे वन टू थ्री फोर, तो यहाँ पे ट्वेंटी नाइन किसके बीच में लाई करता है, थर्टी सिक्स से छोटा है और एटीन से बड़ा है। तो यहाँ पे जो Copper है, Copper की पोजीशन क्या है, आर्गन और क्रिप्टॉन के वो बीच में आ गया क्योंकि उसका एटॉमिक नंबर ट्वेंटी नाइन है।
तो यहाँ
तो यहाँ पे हम n की वैल्यू क्या लेंगे, थ्री। तो यहाँ से मेरे को ये तो पता चल गया कि n की वैल्यू थ्री होनी है। अब क्या है, मेरे के पास S है, P है, D है और F है। तो यहाँ पे ये कौन सा होता है, n प्लस वन, इसका मतलब ये हो जाएगा फोर, मतलब थ्री प्लस वन फोर हो गया, तो four S four P इसके बाद क्या है, यहाँ पे होगा एन डी, इसका मतलब ये है थ्री डी, और यहाँ पे क्या आ जाएगा एन माइनस वन एफ, इसका मतलब थ्री माइनस वन, इसका मतलब टू एफ। तो सबसे पहले फिलिंग कहाँ होएगी, फोर एस में, उसके बाद two F, three D and then four P, इस तरीके से फिलिंग होनी है। अब मुझे पता है कि Copper किसके ऑनवर्ड जा रहा है, आर्गन। तो यहाँ पे Copper 29 के लिए मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख रही हूँ, तो ये हो जाएगा, सबसे पहले मैं लिख दूंगी आर्गन, क्योंकि जब 18 तक मुझे पता ही है तो क्यों इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को पूरा लिखना। तो 18 के बाद अब हमें क्या है, फोर एस में फिल करना है, तो यहाँ मैं लिख दूंगी फोर एस। उसके बाद है टू एफ, ठीक है। अब टू एफ तो एग्जिस्ट ही नहीं करता, तो मेरे को ये लिखने की ज़रूरत ही नहीं। तो अब टू एफ तो ये कैंसिल हो गया, उसके बाद आता है थ्री डी, फिर आएगा फोर पी। तो यहाँ पे मैं लिख देती हूँ, ये आ गया थ्री डी और उसके बाद आना है फोर पी। अब देख लेते हैं एटीन, एटीन के बाद दो इलेक्ट्रॉन्स तो ट्वेंटी हो गया। अब मुझे कितने चाहिए, जस्ट नाइन, तो मैं नाइन इलेक्ट्रॉन डी शेल में लिख दूंगी। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ कि फोर पी की भी कोई ज़रूरत नहीं है, तो इसकी भी ज़रूरत नहीं है, तो इसे हम रब कर देंगे। तो अब मेरे पास Copper की वैल्यू क्या आ गई, आर्गन 18, फोर एस टू and three D nine. तो इस तरीके से ये हो गया। पर मैं क्या जानती हूँ कि जो इलेक्ट्रॉन है ये एस में टू है और डी में नाइन है, और डी की जो स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन होती है वो टेन होती है। तो क्या होगा, तो यहाँ पे हमने क्या देखा, डी के अंदर नाइन है और इसे स्टेबल होना है तो ये हाफ फील्ड या फुली फील्ड में ज़्यादा स्टेबल होता है। तो इसका मतलब ये चाहेगा कि मैं टेन इलेक्ट्रॉन कंप्लीट कर लूँ, तो यहाँ से दो इलेक्ट्रॉन में से एक इलेक्ट्रॉन यहाँ आके इसे टेन करके कंप्लीट कर देगा। तो यहाँ पे फाइनल कॉन्फ़िगरेशन आर्गन 18, फोर एस वन और थ्री डी टेन आ गया। तो इस तरीके से फाइनल कॉन्फ़िगरेशन Copper की होगी आर्गन 18, फोर एस वन and three D ten. अब इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन निकालने का तो काम हो गया, तो अब हम देखते हैं block group number and period for copper 29। तो अब हमें निकालना है सबसे पहले इसका ब्लॉक। अब ब्लॉक के लिए यही डेफिनेशन थी कि लास्ट इलेक्ट्रॉन जो है वैलेंस इलेक्ट्रॉन किस में एंटर करता है। तो मैंने क्या देखा कि लास्ट जो इलेक्ट्रॉन एंटर किया है वो d block में गया है और उसको इसने कंप्लीट किया है। तो इसका मतलब बेसिकली लास्ट इलेक्ट्रॉन किस में एंटर कर गया, डी के अंदर। तो इसका ब्लॉक माना जाएगा डी। अब हम देखते हैं इसका group number. अब group number के लिए डेफिनेशन के हिसाब से क्या लिखा हुआ था, मुझे d block के लिए group number फाइंड आउट करना है तो इसके लिए डेफिनेशन क्या है, number of electron in valence shell plus number of electron in n minus one d sub shell.
अगर कि
इसका मतलब क्या है, सबसे पहले वैलेंस शेल निकालूं तो वैलेंस शेल क्या है, फोर का, ठीक है। तो यहाँ पे है फोर एस वन, तो यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन है, वन, तो वैलेंस शेल में है एक इलेक्ट्रॉन।
प्लस अब बोल रहा है n minus one D subshell, तो यहाँ पे n की वैल्यू फोर थी तो n minus one मतलब थ्री, तो थ्री डी के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो यहाँ पे है टेन इलेक्ट्रॉन, तो यहाँ पे मैं लिख दूंगी वन प्लस टेन, इसका मतलब कि इलेवन group number इसका होगा। अब मैं देखती हूँ पीरियड, तो पीरियड के लिए मुझे देखना होता है हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, तो हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर है फोर, तो इसका मतलब इसका पीरियड है फोर्थ, और इसका मतलब कि ट्वेंटी नाइन Copper के अंदर चार शेल्स होते हैं। अब हम करने जा रहे हैं f block elements. तो इसके अंदर दो टाइप की सीरीज होती है, एक होती है लैंथेनाइड्स की और एक होती है एक्टिनाइड्स की। तो लैंथेनाइड्स की सीरीज को कैसे पहचानेंगे, तो लैंथेनाइड की सीरीज में फोर एफ होगा और एफ में वन टू फोर्टीन कितने भी नंबर हो सकते हैं। यहाँ पे फाइव डी के साथ या तो ज़ीरो होगा या वन होगा। अब वन से ऊपर भी कोई नंबर नहीं चलेगा, जैसे थ्री या टू, ऐसे कोई भी नंबर डी के अंदर हो तो वो भी लैंथेनाइड्स की सीरीज में नहीं काउंट होगा। तो टोटल सीरीज का क्या मतलब है यहाँ पे, फोर एफ वन से लेके फोर्टीन, फाइव डी ज़ीरो या वन और साथ में सिक्स एस टू। तो ये जैसे भी सीरीज है इसके अंदर आने वाले सारे क्या होंगे, लैंथेनाइड्स। अब हमारे पास एक्टिनाइड्स की सीरीज है। एक्टिनाइड्स की सीरीज में फोर एफ नहीं होता, उसमें होता है फाइव एफ। तो फाइव एफ वन टू फोर्टीन होएगा और सिक्स डी ज़ीरो वन या टू, ये तीनों में से कोई होगा, और सेवन एस टू। तो इस तरीके से थोड़ा भी वेरिएशन होगा तो वो भी एक्टिनाइड्स में ना आके कहीं भी जा सकते हैं। तो इस सीरीज का कॉन्फ़िगरेशन हमें याद होना चाहिए ताकि हम समझ सकें कि कोई भी एलिमेंट लैंथेनाइड्स या एक्टिनाइड्स है या नहीं है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं यूरेनियम नाइन्टी टू को। तो जब हम इसकी सीरीज को देखते हैं तो यहाँ हम देख रहे हैं फाइव एफ थ्री। तो यहाँ पे जैसे मैंने देखा कि फाइव एफ की सीरीज है तो फाइव एफ में वन से फोर्टीन होने चाहिए, तो यहाँ पे फाइव एफ थ्री है, तो पहला चीज़ काउंट हो गया। फिर six D zero one two, तीन में से कोई भी हो सकता था, तो ये सिक्स डी वन है। इसी तरीके से seven S two, seven S two भी है। तो देख रही हूँ कि इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एक्टिनाइड्स के साथ मैच कर रही है, तो यूरेनियम जो है वो एक्टिनाइड्स माना जाएगा। इसी तरीके से अगर मैं सीरियम को चेक करूं तो सीरियम में क्या आ रहा है, four F one, five D one and six D two. तो यहाँ पे मैं लैंथेनाइड्स की सीरीज को चेक करूंगी, तो फोर एफ वन से लेके फोर्टीन, तो यहाँ आ गया फोर एफ वन। इसी तरीके से फाइव डी ज़ीरो या वन, तो यहाँ पे फाइव डी वन है।
और सिक्स एस टू, तो यहाँ भी सिक्स एस टू है।
तो इस
इस तरीके से ये जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है ये बता रही है कि ये लैंथेनाइड सीरीज का मेंबर है। तो इस तरीके से हम लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स को देख के f block elements को समझ सकते हैं। तो अब जैसे कि मुझे पता लग गया ये f block element है, तो इसका group number हरदम ही हमें याद रखना है कि ये group number आता है थ्री के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे लैंथेनाइड्स हो, एक्टिनाइड्स हो, चाहे f block का कोई एलिमेंट हो, उन सब का group number थ्री होगा।
और
और इसके अलावा जब हम इसका period number देखते हैं तो हमें पता है हाईएस्ट प्रिंसिपल क्वांटम नंबर देखना है। तो जो ये है इसमें सेवन है और इसमें सिक्स है, और लैंथेनाइड्स में क्या होगा, लैंथेनाइड्स में ये होगा सिक्स। तो यहाँ पे पीरियड हो गया सिक्स, क्योंकि हाईएस्ट सिक्स है तो period number सिक्स हो गया, और इसके लिए पीरियड हो गया हमारा सेवन क्योंकि हाईएस्ट सेवन है। तो इस तरीके से लैंथेनाइड्स का period number सिक्स हो गया और एसिटेनाइड्स का period number सेवन हो गया, और ये सभी आ जाते हैं group number थ्री में। तो अब हम देख रहे हैं tennessine को, जो कि है 117। तो 117 है, तो हमने क्या किया, सबसे पहले इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख दिया उसी मेथड से। अब मैं क्या देख रही हूँ, देखने में तो ये लग रहा है कि एसिटेनाइड्स या लैंथेनाइड्स के जैसा है, बट एक्चुअली हम देखें ना तो ये सेम नहीं है। यहाँ पे क्या आ रहा है, सेवन पी फाइव आ रहा है, है ना। तो इसका मतलब कि ये ना एसिटेनाइड्स है ना ये लैंथेनाइड्स है, ये अलग है। तो यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं कि ना ये एसिटेनाइड्स है ना ये लैंथेनाइड्स है, क्योंकि कॉन्फ़िगरेशन जो है वो एग्जैक्टली इसकी मैच कर ही नहीं रही।
तो हम
अब मैं देखती हूँ कि इसमें क्या है, लास्ट इलेक्ट्रॉन जा रहा है पी के अंदर। तो सबसे पहली चीज़ तो मुझे ब्लॉक पता लग गया कि ये है p block का, ना कि f block का एलिमेंट है। अब मैं आगे देखती हूँ इसको, तो पहले मैं क्या करूँ, अरेंज कर लेती हूँ। तो यहाँ पे जब अरेंज करूँगी तो ये हो जाएगा आर एन एटी सिक्स, ये आ जाएगा, पहले मैं लिखूँगी फाइव एफ फोर्टीन, फिर मैं सिक्स को लिखूँगी तो सिक्स डी टेन, फिर आएगा सेवन एस टू और लास्ट में आएगा सेवन पी फाइव। तो अब मुझे पता करना है कि इसका group number क्या है। तो p block के लिए हमें पता है कि ग्रुप कैसे निकालते हैं, पहले लिखते हैं टेन और उसके बाद number of electrons in the valence shell. तो यहाँ पे वैलेंस शेल है seven S two seven P five, तो इलेक्ट्रॉन कितने हुए यहाँ पे टू और उसके बाद ये हो गए फाइव, तो ten plus two plus five is total seventeen. तो ये हो गया सेवनटीन्थ ग्रुप। अब लास्ट है हमारे पास पीरियड निकालना। तो पीरियड के लिए हम देखते हैं हाईएस्ट क्वांटम नंबर, तो हाईएस्ट क्वांटम नंबर हो गया सेवन, तो इसका मतलब इसमें tennessine में सात शेल्स हैं, इसका मतलब ये सेवेंथ पीरियड का है। तो बेसिकली Tennessine देखने में लग रहा था कि वो f block element है, पर वो क्या निकला, वो निकला p block element और उसका group number सेवनटीन है और उसका पीरियड है सेवेंथ। तो इस तरीके से हमें कंफ्यूज नहीं होना, जल्दबाजी में भी नहीं लिख देना है, इसको थोड़ा सा चेक कर लेंगे तो क्लियर पता लग जाएगा कि वो डी है एफ ना समझ जाए हम जिसको। तो जैसे कि मैंने एक tennessine का एग्जाम्पल देख लिया कि वो f block element लग रहा था पर था नहीं। इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल है जो आप लोग कर सकते हैं कॉपरनीशियम का, जो कि है 112। ये भी आपको लगेगा पर होगा नहीं, तो ये आपको करके और देखना है कि क्या आता है। तो thanks for watching, I hope you like this video. For more such videos keep watching play chemistry.